Bajaj Pulsar N two fifty को देखने के बाद अब बारी आती है एक फेयरिंग वाली Bike देखने की, जो कि है बजाज पल्सर F250। ये एक फेयरिंग वाली Bike है और इसमें आपको नया क्या मिलता है, इसकी प्राइस क्या है, माइलेज क्या है, कौन-कौन से फीचर्स आपको मिलते हैं, इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ। सबसे पहले हम मॉडल और डिज़ाइन की बात करेंगे। ये एक फेयरिंग वाली Bike है तो आप इसका फ्रंट डिज़ाइन देख सकते हैं। इसमें एक बड़ी सी विंड स्क्रीन दी गई है और आप आगे देखेंगे तो एक प्रोजेक्टर हेडलैम्प मिलता है और दो डीआरएल यहाँ पर मिलते हैं। मैं ऑन करके आपको दिखाना चाहूँगा। दिन में हो सकता है उतना ज़्यादा आपको ना अच्छा दिखे, लेकिन जब आप रात में देखेंगे तो इन दोनों डीआरएल की वजह से ये Bike आपको थोड़ी सी ज़्यादा पसंद आएगी। और इसमें जो प्रोजेक्टर हेडलैम्प दिया गया है, इससे आप जब रात में इस Bike को चलाएंगे तो थोड़ी सी ज़्यादा रोशनी आपको मिलेगी एलईडी लाइट के मुकाबले। ये चीज़ मुझे अच्छी लगी। अब आप लोगों को इसका डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और इसमें आपको फुली ई जैसे कि एलईडी डीआरएल और एलईडी इंडिकेटर, एलईडी बैकलाइट, ये सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। अब मैं साइड से दिखाना चाहूँगा, Rahul इधर से आके दिखाओ। और आप देख सकते हैं इसको थोड़ा सा स्पोर्टी और थोड़ा सा प्रीमियम फीलिंग देने की कोशिश की गई है बजाज कंपनी के द्वारा। और क्लिप ऑन हैंडल बार भी इसमें आपको मिलते हैं। और सबसे अच्छी बात कि 250 सीसी होने की वजह से इसका डिज़ाइन और लुक इतना कॉम्पैक्ट बनाया गया है और डे बाय डे यूज की यूज के लिए ऐसा बनाया गया है, जैसे इसकी हैंडलिंग हुई या फिर सिटिंग पोजीशन या सीट हाइट हुई, इसके हिसाब से अगर आप इस Bike को देखेंगे तो आपको काफ़ी पसंद आएगा। थोड़ा सा मैं अभी आपको और डिटेल में बताऊंगा, पहले थोड़ा सा आपको नज़दीक से इसके शॉर्ट दिखा दूँ कि ये कितना ज़्यादा डिटेल में काम किया गया है। पहले आप यहाँ पर देखेंगे, इसमें आपको पल्सर थ्री डी में लिखा हुआ मिलेगा। यहाँ पर आप देखेंगे ब्लैक कलर की आउटलाइन है, रेड कलर की Bike है, मुझे थोड़ा सा रेड पसंद आता है। और आप देखेंगे यहाँ पर ब्लैक और इंजन का कलर थोड़ा सा डिफरेंट दिया गया है, जो कि हल्का सा गोल्डन, हल्का सा पिंक करके है, जो कि इस रेड और ब्लैक कॉम्बिनेशन में अच्छा लगेगा। अब कुछ लोगों को नहीं पसंद आएगा, कुछ लोगों को भाई ज़्यादा पसंद आएगा, लेकिन मुझे तो पसंद आ रहा है। और आप यहाँ पर देखेंगे split seat, split grab rail और यहाँ पर F250 इसमें लिखा हुआ है। पीछे आप देखेंगे तो साइलेंसर थोड़ा सा छोटा दिया गया है, जिसको ड्यूल बैरल में दिया गया है। और इसमें आप देखेंगे दो पाइप होने की वजह से लुक भी पसंद आ रहा है। और यहाँ पर जैसा कि पहले इनकी एन एस है, आर एस है, जो इन पे टायर हगर दिया जाता है वो दिया गया है। और टायर के बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, लेकिन इस वीडियो में मैं, मैं इसके बारे में ज़रूर बताऊंगा आपको। पहले आप मॉडल और डिज़ाइन तो देख लें। सबसे पहले आप यहाँ पर देखेंगे इसमें आपको नई बैकलाइट मिलती है जो कि एलईडी है।
एलईडी इंडिकेटर भी इसमें मिलते हैं, स्प्लिट ग्रैब रेल के साथ, 130 mm के टायर के साथ। अच्छी तो लग ही रही है, थोड़ा सा भी आप इसके बारे में और अधिक जानेंगे। अब Rahul ज़रा इधर से दिखाओ लेफ्ट साइड से इसका लुक, और आप देख सकते हैं भाई F250 को, ये एक फेयरिंग वाली Bike है जो कि मुझे लगता है कि कम कीमत में आपको ज़्यादा फीचर्स दिए जा रहे हैं। अब थोड़ा सा इसके बारे में और अधिक डिटेल में मैं आपको बताऊंगा। अब मैंने आपको इसका मॉडल और डिज़ाइन दिखाया, क्योंकि ये नई Bike है तो मॉडल और डिज़ाइन तो भाई एक बार तो दिखाना बनता ही है। अब हम बात करते हैं कि इसमें आपको क्या फीचर्स मिलते हैं। तो सबसे पहली बात, इस Bike की कीमत है मात्र एक लाख चालीस हज़ार रुपये एक्स शोरूम प्राइस। अब इतनी कम कीमत में आपको एक 250 सीसी का पावरफुल इंजन मिलता है बिना झंझट वाला। आप ये ज़रूर ध्यान से सुने कि बिना झंझट वाला क्या है। तो इसमें लिक्विड कूल्ड टेक्नोलॉजी नहीं मिलती, इसमें ऑयल कूल्ड टेक्नोलॉजी है, मतलब कि ये ऑयल से और हवा से दोनों से ठंडा होगा। और 250 सीसी का इंजन जिसमें मात्र दो वाल्व लगे हैं, जिसमें 24.5 पीएस की पावर मिलती है मात्र सतासी सौ पचास आरपीएम पर, और मतलब कि बिना किसी फालतू टेक्नोलॉजी के इतनी पावर आपको मिल रही है। तो जब कभी भी आप इसको चलाएंगे तो सर्विस में आपको कोई ज़्यादा कॉस्ट नहीं आने वाली है। ये चीज़ मुझे बेटर लगा। स्लीपर क्लच इस Bike में आपको मिल जाता है, ये बहुत अच्छी बात है। और स्लीपर क्लच होने की वजह से आपको इसमें जैसे कि जब आप गियर शिफ्ट करेंगे तो आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी, डाउन शिफ्ट करेंगे तो आपको बहुत आसानी रहेगी। तो इन सब चीज़ों में बहुत अच्छी है। 21.5 न्यूटन मीटर की टॉर्क है, तो मतलब कि टॉर्क को मेंटेन किया गया है, बहुत अच्छा रखा गया है, जो कि कम आरपीएम पर। तो ये चीज़ मुझे इसमें अच्छी लगी। तो भैया मेरे हिसाब से कम कीमत में एक पावरफुल इंजन इसमें आपको मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों 300 mm की डिस्क ब्रेक, Rahul इधर से आके दिखाओ भाई, डिस्क ब्रेक तो दिखनी चाहिए ना लोगों को, और ये बंद तो नहीं होने वाला। हाँ, अब आप यहाँ पर देखेंगे कि इसमें 300 mm की काफ़ी बड़ी सी disc brake, single channel ABS. मैंने आपसे कहा था पिछली वीडियो में कि भाई ड्यूल चैनल एबीएस तो होना ही चाहिए, लेकिन उसके बारे में आपको बताता हूँ। तो इसमें सिंगल चैनल एबीएस के साथ 300 mm की डिस्क ब्रेक मिल रही है, और ड्यूल चैनल एबीएस तो होना ही चाहिए दोस्तों। हो सकता है आगे चलकर आपको ऑप्शन मिल जाए कि आप ड्यूल चैनल एबीएस में खरीद सकते हैं। पीछे Rahul दिखाओ, आप देखे होंगे कि लगभग बाइकों में पीछे कोई भी प्लेट नहीं लगी होती, लेकिन बजाज कंपनी आपको आरएलपी प्लेट लगा कर देती है, मतलब पीछे के पहिए की भी स्पीड डिटेक्ट की जाएगी और उसके बाद इसमें ब्रेकिंग का काम होगा जिससे आपकी Bike रुकेगी। तो इसमें सिंगल चैनल एबीएस मिल जाता है भाई, और 250 सीसी का पावरफुल इंजन मिल जाता है। उसके साथ साथ डे By डे यूज में, जैसे कि अगर 815 mm की सीट हाइट रहती है तो आप थोड़ा सा इरिटेट होते हैं, लेकिन इसमें आपको सात सौ पंचानवे एम एम की सीट हाइट मिलती है, एक सौ चौंसठ किलोग्राम इसका वजन मिलता है, और कुशनिंग इसकी बेस्ट बनाई गई है, जिससे आप डे By डे यूज में, डे By डे इसको यूज करेंगे तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ज़्यादा अग्रेसिव सिटिंग पोजीशन नहीं है जिससे आप चलाएंगे तो भैया बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। और By चांस, By चांस आप इस बात को ध्यान से सुनिएगा, कि जैसे अगर आपके घर में ये Bike खरीदी जाती है तो इसकी सिटिंग पोजीशन की वजह से लड़का भी चला सकता है, उसके पापा भी चला सकते हैं, क्योंकि इसका सिटिंग पोजीशन बहुत ज़्यादा अग्रेसिव नहीं है। जैसा कि आर वन फाइव का है तो लोग उन जैसे अगर आप खरीदते हैं तो आपके पापा कहेंगे कि यार ये तो बहुत ज़्यादा अग्रेसिव है, मेरे कमर दर्द हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। लेकिन इस Bike में डे बाई डे यूज के हिसाब से इसको बनाया गया है, ना कि किसी से इसको कंपटीशन करने के लिए बनाया गया और ना ही ये कोई रेसिंग मशीन नहीं है। आप इसको हाई स्पीड मतलब चला सकते हैं, ढाई सौ सीसी का पावरफुल इंजन है, लेकिन ऐसा नहीं कि जैसे रेसिंग मशीन इसको बनाया गया है। बाकी रेस तो कर ही सकते हैं और आप जानते हैं पल्सर 220 हुई या फिर 250 ये हुई, और रेस के लिए तो बजाज जाना जाता ही है। तो भाई मेरे हिसाब से गजब की मशीन बनाई गई है। हाँ, थोड़ा सा कहना चाहूँगा कि जैसे कि 140 एम एम का टायर होता तो थोड़ा सा मज़ा आता, ड्यूल चैनल एबीएस का ना होता तो कंपनी ऑप्शन दे देती कि अगर आप चाहते तो ले लेते, तो वो हो सकता है कि आगे चलकर आपको मिल जाए। अब आप इसमें देखेंगे कि सुविधाएँ और भी मिल रही हैं। Rahul थोड़ा सा नज़दीक आ जाओ मेरे भाई। और आप यहाँ पर देखेंगे बैटरी का चार्जर मिलता है, मतलब कि मोबाइल आप इससे चार्ज कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। इंजन किल की स्विच, और इसमें आप देखेंगे यहाँ पर ये सेल्फ की स्विच है, यहाँ पर high beam low beam indicator horn और ये हाई बीम लो बीम वो मतलब पास की बटन है भाई। यहाँ पर आप देखेंगे तो इसमें आपको बेजल लेस डिजिटल और एनालॉग मीटर मिलता है, जिसमें आपको स्पीड बताएगा, गियर बताएगा, ट्रिप वन ट्रिप टू और ये आपको रेंज भी बताएगी। यहाँ पर आप देखेंगे D to E distance to empty time बताएगी, fuel meter, ABS, RPM limit, indicator, neutral और ये आरपीएम मीटर, इंजन चेक की लाइट और ये भैया engine oil, battery, side stand और हाँ साइड स्टैंड का कट ऑफ स्विच इसमें आपको मिल जाता है। और पांच गियर के साथ ये Bike आती है। बिल्कुल शिकायत मत करिएगा कि इसमें छः गियर होता तो ऐसा होता, क्योंकि छः गियर की इसमें कोई आवश्यकता नहीं है। अब मैं भाई आपको स्टार्ट करके इस Bike को दिखाना चाहूँगा। आ जाओ ज़रा स्टार्ट करके साउंड वाउंड तो सुनाओ यार। हाँ, तो अब आप इसका साउंड देखेंगे, ड्यूल बैरल के साथ आप साउंड सुने। आओ Rahul दिखाओ, नज़दीक आओ भाई। और स्टार्टिंग भी आप एक बार देख ही लो, तो स्टार्टिंग सही है। अब एक चीज़ मैं अपने अनुभव के हिसाब से बताना चाहूँगा, इसमें जो इंजन नया लगाया गया है, जब आप इसका साउंड सुनेंगे और जैसे ही आप इसको चलाकर देखेंगे तो आपको ये लग जाएगा कि ये इंजन बिल्कुल नया है। इसके पहले जो इनकी जो पल्सर है वो हल्का हल्का सरसराती है, लेकिन इसमें इन्होंने जो मतलब मिश्रण किया है, मिश्रण का मतलब जैसे आपके पास बहुत सारे सामान हैं तो उनका जो एक्सपीरियंस आपके पास आएगा तो आप जब बनाएंगे तो काफ़ी अच्छी चीज़ बनाएंगे। तो इन्होंने जो ये नया इंजन बनाया है इसमें वाइब्रेशन नहीं है, क्योंकि इन्होंने कोई रबड़ पर उसको टाइट नहीं किया, नई चेसी लगाई है और बिना रबड़ के लगाया है, तो इसका मतलब इन्होंने वाइब्रेशन बिल्कुल ख़त्म कर दी है। तो वाइब्रेशन ना होने की वजह से और ज़्यादा अच्छा रिफाइनमेंट देने की वजह से जैसे ही आप इसमें एक्सेलरेट करेंगे तो आपको ये लगेगा कि ये बिल्कुल नया इंजन है। तो मेरे हिसाब से भाई साउंड सुनने के बाद इसमें आपको काफ़ी मज़ा आएगा। अब इधर आ जाओ मेरे भाई Rahul. अब मैं आपको बताना चाहूँगा कि जैसे कंपनी ने इसको बनाया तो इसलिए नहीं बनाया कि वो जैसे किसी से इसकी तुलना कर सकें या किसी से इसको ए, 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 किसी के साथ इसका कोई कंपटीशन नहीं है। और बजाज कंपनी ने इसको कम कीमत में Bike लॉन्च की, जिससे आप डे बाय डे यूज करें, ज़्यादा पावरफुल Bike कम कीमत में यूज कर सकें। माइलेज आपको 40 तक मिलेगी, सही चलाएंगे नहीं तो आपको 30-35 तक की माइलेज इसमें आपको आराम से मिल जाएगी, क्योंकि फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी इसमें लगी हुई है। कीमत है एक लाख चालीस हज़ार ex showroom price. On road price के लिए जब ये आ जाएगी तो आप अपने नज़दीकी डीलर पर ज़रूर संपर्क करेंगे। और 130 एम एम के टायर पीछे इसमें आपको मिलते हैं, रेडियल नहीं है। और रेडियल इसलिए नहीं है क्योंकि कंपनी ने बताया कि उन्होंने डे बाय डे यूज़ के लिए इस Bike को बनाया है, ना कि रेस के लिए बनाया। और अगर आप डे बाय डे यूज़ करते हैं तो कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। तो मैंने इस वीडियो में प्राइस, माइलेज, फीचर्स, स्पेक्स सारी चीज़ें आपको बता दी हैं। जो कुछ कमी रह गई थी मैंने लिख दिया था। आपको ये Bike कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आप अपने इस चैनल को bike point by Mintu and Rahul को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, जिससे हमारी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।